दोलगपुर गाउं में रामलाल अपने बेटे और बहु के साथ रहता था रामलाल दोती कुर्ता सिलने का काम करता था अरे ओ चंदन अब तो शादी शुदा हो गया है बेटा सिलाई सीख ले चंदन वैसे तो गाउं में घूंता रहता था लेकिन कभी-कभी एक दो घंटे अपने पिता से धोती कुर्टा सिलना सीख लेता कुछ दिनों बाद चंदन के पिता की लिख्यू हो जाती है सिलाई का सारा काम चंदन ने समालना शुरू कर दिया कुछ सालों तक तो चंदन का काम ठीक चलता रहा लेकिन फिर चंदन पूरे-पूरे दिन खाली बैठा रहता लोग कुर्ता पहनना दीरे-दीरे बहुत कम करते जा रहे थे एक दिन चंदन अपनी पत्मी से कहता है धंदा बिल्कुल नहीं चल रहा लोग रेडी मेट कपड़े खरीद रहे हैं कपड़े सिल्वाने वाले बहुत कम बचे हैं समझ नहीं आरा क्या करू आप ये कपड़े सिलने का धंदा बंद करो हमारी छोटी सी बग्या में कई तरह के पौदे हैं आप छोटे छोटे पौदे ले जाकर बेचना शुरू करो अरे पागल हो गई है पिगण पौदे कौन खरीदेगा अरे आजकल सभी लोग अपने घर गमले रखना चाहते हैं पौदों के साथ साथ हम मिट्टी के गमले बना कर भी बेच सकते हैं एक बार कोशिश करके देखने में हर्द क्या है वैसे भी इस काम के लिए कोई बहुत बड़ा इंवेस्टमेंट तो चाहिए नहीं चंदन अपनी पत्नी के कहने पर गुलाब, गेंदा, तुलसी, अनार, मनीप्लान, अमरूद, आधी के छोटे-छोटे पौधे बेचने निकल पड़ता है अगले दिन चंदन गाओं में पौधे बेचने जाता है उस दिन चंदन की ज्यादा कमाई नहीं होती मात्र सौ रुपे की कमाई हो पाई है आज कोई बात नहीं, अब आप ऐसा करो कि शहर में पौधे बेचने जाओ अगले दिन चंदन शहर में पौधे बेचने जाता है शहर के लोग चंदन के हरे भरे पौधों को हाथों हाथ ले लेते हैं चंदन की अच्छी कमाई हुई, वो बहुत खुश होकर घर लोटता है. लगता है आज अच्छी कमाई हुई है, तभी आप इतने खुश नजर आ रहे हैं. तुम्हारा आइडिया काम कर गया शहर वाले लोग तो गमलों के दिवाने हैं लगबहग हर मकान में मैंने गमले रख्चे हुए देखें शेहर की लोग उल्लू होते हैं, पहले मकान बनवा कर सारे पेड़ पौधे काट डालते हैं, फिर अपने घर पर पौधे रखकर सोचते हैं कि हमारे घर हर्याली है, अब चंदन हर दिन अपनी पत्नी के लिए कुछ न कुछ ले कर आता, कभी सूट, कभी साड़ी, कभी कुंड एक दिन पडोस वाली गीता चंदन के घर आती है, अरे भाबी जी थोड़ी चीनी दे देना, हमारे घर खतम हो गई है, परसों लोटा देंगे, आप बैठिए, मैं अभी देती हूं, चंदन के पत्नी चीनी लेने अंदर किचन में चली जाती है, तब ही गीता की नजर चंद चीनी लेकर बहुत गुस्से में अपने घर पहुशती है, और अपने पती रवी से कहती है, तुम भी चंदन भाईया की तरह कोई अच्छा काम धंदा करो, ना कारा निकम्मों की तरह पड़े रहते हो घर पर, ये चंदन पौदे बेचकर अमीर हुआ जा रहा है, जब मैं इतना आराम करता हूं, तो इसे इतनी मेनत की क्या जरूरत है, रवी रात में एक छड़ी लेकर चंदन की बग्या में घुर जाता है, और सारे पौदे उखार डालता है, अगले दिन जब चंदन और उसकी पत्नी बग्या में आते हैं, तो देखते हैं किसी में सारे पेड़ पौदे उखार दिये हैं, ये भगवान, ये किस ने किया, चंदन और चंदन की पत्नी बग्या में बैठ कर रोने लगते हैं, तभी वहां एक देवी प्रकट होती है, देवी चंदन को एक मनी प्लांट का पौधा देती है, ये साधारन मनी प्लांट नहीं है, इसके हर पत् नानक होंगे। ऐसा कहकर देवी गायब हो जाती है। देवी द्वारा दिये गए मनी प्लांट को चंदन अपने घर पर रख लेता है। मनी प्लांट से रोजाना एक पत्ता आता और पत्ते के साथ एक दो हजार का नोट निकलता। एक महिने में चंदन के पास साथ हजार रुपए एकटे हो जाते हैं। उन पैसों से चंदन एक नई बगिया लगा लेता है। और दोबारा पौधे बेशने का धंदा शुरू कर देता है। ये चंदन के पास इतने पैसे कहां से आये। इसने तो पहले से भी बढ़िया बगिया लगा ली। एक रात रवी चुपके से चंदन के घर में जाक कर देखता है। चंदन और उसकी पत्नी आपस में बाते कर रहे थे। अब ये मनी प्लांट रोजाना 2000 रुपए दे देती है। तो फिर आपको काम करने के क्या जरूरत। देवी ने मनी प्लांट हमें इसलिए नहीं दी कि हम आलसी होकर बैठ जाएं और कोई कामधंदा ना करे। अच्छा तो ये सब उस मनी प्लांट की वज़े से हो रहा है। रात में जब चंदन और उसकी पत्नी सो जाते हैं तो रवी उनके घर में घुच जाता है। और मनी प्लांट चुडा लेता है। वो मनी प्लांट को एक बक्से में बंद करके रख देता है। अब कल इसमें 2000 का नोट निकलेगा। रवी सुभा उठकर सबसे पहले बक्सा खोलता है। वो देखता है कि पोरा बक्सा सापों से भरा हुआ है। और मनी प्लांट से लगातार सांप निकल रहे हैं सांप रवी के उपर चड़ जाते हैं हे बगवान बचाओ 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 ऐसा कहकर रवी अपने घर में चारों और भागता है रवी की पत्मी दंडों से सांपों को हटाती है और मनी प्लांट रवी को लाकर दे देती है ज रवी तुरंद भागता हुआ चंदन के पास जाता है और चंदन के पैरों में गिर पड़ता है मुझे माफ कर दो चंदन मैंने तुम्हारी मनी प्लांट चुराई चंदन जैसे ही अपने हाथों में मनी प्लांट लेता है सभी साप गायर भूचाते है ऐसा तुमने क्यों किया रवी मेरे पास कोई काम धंदा नहीं है अगर ऐसी बात है तो तुम्हें मुझे पहले बताना चाहिए था मैं तुम्हें पौधे बेचने का काम सिखाऊंगा और कुछ पैसे तुम्हें उधार देकर तुम्हारी बगिया भी लगाऊंगा अब चंदन और रवी साथ साथ पौधे बेचने का काम करने लगते हैं